सबसे पहले आपको दिपावली की बहुत-बहुत शुब कामना है आपके परिवार को दिपावली की बहुत-बहुत शुब कामना है बच्चो मैसल संजे विष्णोई और जो बच्चे इस चैनल से जुड़े हुए हैं यानि लगबग 40,000 प्लस बच्चे इस चैनल से वाद इतने टाइम से जुड़े रहने के लिए सो आज गुड़ न्यूज यह है बच्चो कि इस चैनल पर अपने एक लाइव रेगुलर बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं और यह बैच नीट के लिए है मेच का नाम है हावान सो इस बैच में अपन किस तरह से कोर्स को कवर करेंगे कि सलेबस गुड़ जुस्में न्साट में कि चैप्टर जो थे वहुए सबस्क्राइब करते थे और अब जो है वो 32 है तो 11 पे थोड़े ज्यादा है चैप्टर और 12 के अंदर चैप्टर सोड़े कम हैं बैक्ग्राउंड में पठाके बज़ रहे हैं तो कौन से चैप्टर का वेटेज कितना है और क्या पैटन रहने वाला है और चैप्टर रिड्यूस होने की वज़े से किस तो इस बारे में अपन करेंगे इसके लावा आपको लेक्ट्र सेड्यूल और प्रैक्टिस के लिए जो मिलने वाला चंटेंट है उसके बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले अपना सेलेबस जो है वह ट्लास 11 के अगर सबसे पहले देखें तो जो 19 चैप्टर्स हैं 11 जिस recent years के अंदर तो जूलोजी वाले portion के question आपको बॉटनी में मिल जाएंगे बॉटनी वाले के जूलोजी में मिल जाएंगे कुछ चैप्टर ऐसे हैं जो पर्टिकुलरली डिफाइन नहीं है कि उसको बॉटनी में कवर किया जाए कि जूलोजी में कवर किया जाए तो तो मिक्स टाइप के question है तो अपन बाइलोजी के इसाप से कवर करें वह सबसे पहले अगर देखें मैं तो लिवाट शेक चैप्टर से पूखेजा चाने वाले क्वेस्टिन देखें तो जो ज्टो बैबश्यों इससे पिछले साल से ना थो दो जार्थ – है इस को होई यहां से कुछन नहीं आ रहा है पहले इस से भाइनॉमियल नॉमनक्लेचर से च्वेस्टिन पुछे जाते थे यह नहीं अरहे हैं पिर दूसरा जो है वो क्वेस्ट्ट्री कवेस्ट्री में 20-14 इस साल इससे दो इवरेज इससे दो 3 डिवेस्ट्रेज जो है वह आते रहे ठीक है एक एवरेज निकालने तो यह निकलता है इसका प्लांट गिंडम जो है उससे 3 जो है तीन चार तीन चार इससे पुछे जाते हैं ट्वंटी थ्री में फॉर क्वेस्टेन आये थे ट्वंटी फॉर के अंदर थ्री पुछे गए थे अनिमल की बात करें तो अज कल ज्यादा आने लगे और दूसरी बात यह कि अनिमल कंडम काफी बड़ा पॉर्शन है उल्रे इस यूनिट से सारे अपन डिसकस करेंगे इस यूनिट से टोटल क्वेस्टेन जो है वह कितने आ सकते हैं तो आप यह देख लीजिए कि एक एक क्वेस्टेन आप लिविंग वर्ल्ड से प्रोबिबली मान लीजिए दो से तीन आप बाइलोजिकल क्लासिफिकेशन के तीन आप मान लीजिए प्लांट इंडम के तीन अनिमल इंडम के तो टोटल जो है वह अराउंड एट टू टैन क्वेस्टेन जो होंगे वह फॉस्ट यूनिट से आते हैं ठीक है फिर सेकेंड यूनिट की बात करें स्ट्रॉक्चरल और और इनिमल्स तो प्लांट और अनिमल के स पास आपका निकल जाएगा इसमें फैमिली जो है वह और एड हुई है इसकी वज़े से भी इसका बढ़ जाता है फिर एनाटमी ओफ लॉवरिंग प्लांट इससे ओस्तन यही क्वेस्टेन पुछे जाते थे तीन से चार क्वेस्टेन और वही आ रहे हैं फिर यह और फिर दूसरी बात की इंदर यह काफी काम आता है आगे वाले चैप्टर के इंदर भी तो भी इससे प्रोबिलिटी बढ़ जाती है तो चार क्वेस्टेन इससे ले लीजिए तो इसमें एक तीन चैप्टर है तो लगबग लगबग जो है इस से हो जाएंगे अपने परी पास में यस से अराउंट प्रोबोग हो सकते हैं और यह करीब-करीब उनिट फर्स ट्रिविंग वरल्ड स्ट्रॉइशन इन प्लांत और अनिमल जो इम्पोर्टक नट ईूनिट है वो है सेल अगर सेल की बात करें structure and function यहां भी तीन चप्टर हैं तो बच्चों सेल दे युनिट ओफ लाइफ से तीन से चार क्वेस्टेन एवरेज पुछे ही जाते हैं ठीक हैं बायो मोलेक्यूल से 23 में 4 बायो मोलेक्यूल को कई सारे टीचर दो पार्ट में बांच के पढ़ाते हैं दो पार्ट में इसलिए डिवाइड गरके पढ़ाते हैं क्योंकि एंजाइम वाला portion अलग से लेते हैं और बाकी जो मेजर बायो मोलेक्यूल हैं लाइक कार्भो हाइडरेट, प्रोटीन, नुक्लि के बारे में बताया गया है से बारे में बताया गया है तो चार से पांच question बायो मोलेक्यूल कवर करता ही करता है तो एवरेज पांच question आप इससे ले सकते हैं cell cycle and cell division जो है वो हर साल बहुत सारे question यहां से दे रहा है तो examiner का इस unit पर सबसे से खास focus रहता है दूसरी चीज यह है कि आपका exam जो है वो 12 बेस्ट है यानी नीट में entrance के लिए इस exam में ये address exam के अंदर बात करें तो 12 तक का syllabus पुछा जा रहा है mainly 11th or 12th का तो यानी बच्चे को cell के बारे में तो college होना ही चाहिए ना क्योंकि आप 9th or 10th के इंदर भी इन चीजों के बारे में पढ़ते हुए आ रहे हैं तो यहां इस unit से cell cycle and cell division से उस्तन 5 से 6 question आ दे तो आप अगर total निकालोगे तो करीब 12 से 15 question यह carry कर रहा है 12 से 15 question यह unit carry कर रही है देखिए 4 question आप cell the unit of life के निकाल लीजिए 5 question आप निकाल लीजिए किसके biomolecule के और पांच ही cell division के निकाल लीजिए तो पांच पांच दस दस और 4 14 question होगी एक उसत निकालेंगे तो 12 से 15 question आ जाएं कई बार जादा आ जाते हैं कई बार कम आ जाते हैं तो आप देखिए कि पहले वाली जो यूनिट है इन दो यूनिट के साथ में अगर अपन compare करें तो यहां एक maximum ले तो 10 question यहां भी maximum 10 लेकिन यहां maximum 15 जा रहें तो इन तीन यूनिट में सबसे important unit जो है वो है cell structure and function तो 11 में overall सारी unit में से यह important unit है क्योंकि सबसे ज्यादा question लेकर जाती है फिर आगे जो प्लांट फीजियो और अनिमल फीजियोलोजी है जिसके अंदर वो इनके competitive कम है क्योंकि इनमें chapter ज्यादा है फिर भी question कम आ रहे हैं उनसे फिर यहां से अगर अपन देखें जैसे plant physiology के अंदर पहले दो चैप्टर और थे mineral and nutrition और transporting plants वो दोनों चैप्टर हटा दिये गए अब इसमें तीनी चैप्टर बचें तो फोटो सिंथेस से यहां से फिक्स से question आते हैं कि C3 cycle से आ गया जितने साइकल है चाहे वो Kelvin cycle हो चाहे C4 cycle की बात करें अपन उससे question पूछ लिया फोटो रेस्परेशन से question पूछ लिया तो यहां से एक यानि पहले से आपको पता होता है प्रेडिक्ट किये जा सकता है कि कहां से question इसमें फ्रेम होगा रेस्परेशन से भी वो तीन cycle दिये हुए है कौन-कौन से होगे glycolysis हो गया तो glycolysis 10 step एक प्रोसेस है जो साइटोप्लाज्म में होता है आप जानते हो इससे ATP के बारे में ज्यादा तर question पूछे जाते हैं फिर माइटो कॉनटरिया में होने वाले क्रैब साइकल और ETS के बारे में question पूछे जाते हैं तो इससे 23 में 24 में question पुछा गया तो average 2-2 question आप मान लीजिए कि यहां से आते हैं तीन question जो है वो फोटो सिंथे से होगे plant growth and development growth से और hormone से यहां से 2-3 question frame किये जाते हैं तो करीब करीब इस unit से question हो जाते हैं आपके आठ के around question मझे जाते हैं यानि 8 question जो है वो आपकी unit carry करती है फिर आती है human आप से बहुत कम आते हैं आप अगर pattern देखेंगे इस unit का तो पहला चेप्टर देखिए आप breathing and exchange क्योंकि digestion जो था वो हटा दिया गया है यहां से 23 में one question आया 24 में two question आया तो average इससे दो question पुछे जा रहे हैं ठीक है body fluid and circulation से दो से तीन question यहां से पुछे जा रहे हैं excretory से भी दो question पुछे जा रहे है locomotion and movement यहां से question joint से question आता ही आता है आप देखिए previous year के paper उठागर देखिए आपको joint से question यहां से मिल जाएगा फिर average माली जी कि एक से दो question यहां से आगे neural control and coordination में सबसे ज्यादा question आते थे year और आई वाले portion से वो हटा दिया अब इसमें neuron की structure imple conduction और brain तीनी segment बचे reflection भी हटा दिये तो एक या दो question यहां से प्रेम होता है और फिर chemical coordination and integration hormone से दो question पुछे जाते और यह भी कई सारे chapter के अंदर link कर जाते हैं तो अगर average अपन निकालें कि इन 6 chapter से अगर निकालें कि 1 2 3 4 5 6 इन सारे chapter से दो-दो question भी ले तो भी यह unit जो है वो मात्रि 12 question है और एक आप cell वाली unit देखिए सिर्फ तीन ही chapter है और उसका वेटेज 15 तक चला जाता है तो point is there कि हमें उन chapters पर ज्यादा energy waste नहीं करनी है जहां से question कम आते हैं आप cell वाली unit को बहुत अच्छे से पढ़े न यह थोड़ीना feeling के साथ से पर थोड़ीना बनता है कि यह unit पढ़ने में मज़े बहुत आते हैं हमें डॉक्तर वाला फील आता है इसका मतलब हम यह चेप्टर जो है वह रटे मारेंगे इसके comparison के अंदर अगर अपन दो और unit बहुत अच्छे से पढ़ें तो वह question जादा करी कर रही है है कि नही रख रहा है उस चेप्टर को उसी according पढ़ें यानि human physiology जो है इसमें ncrt से बाहर जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि वह 2-3 question frame कर रहा है उतना content in chapter में दिया हुआ है तो वह additional नहीं जाएगा चांस ही नहीं additional जाने का और यह यह point जो है इसके जो topics है इस unit के वह easy है इसलिए है क्योंकि systems है हमारी body के system है तो हमें मजा भी आता है पढ़ने में इंट्रस्ट भी रहता है तो याद भी आसानी से रह जाते हैं तो overall class 11th का अगर अपन देखें तो 11th class के अंदर 8 से 10 question जो है चुनिट करी कर रही है ठीक है diversity living world फिर structural organization in plant and animal जो है यह करीब 8 से 10 question लेकर जा रहा है फिर cell structure and function जो है यह 12 से 15 question यह लेकर जा रही है उसके बाद में plant physiology करीब 8 question और 12 question यह तो 12 और 8 20 इसके होगे ठीक है और बाकी 30 question जो होगे वह 8 8 question इनके निकाले है बाकी तो average अपने ले रहे हैं एक range ले रहे हैं ऐसा नहीं कि सर यह तो 50 से ज्यादा होगे न ऐसा नहीं है क्योंकि mixed question आते हैं कुछ portion जो लोजी में भी आता है कुछ portion जो है वो बोटनी में भी आता है जैसे सैल वाली यूनिट का दोनों ही portion के अंदर question कुछ जाते हैं तो यह अपने को ध्यान रखना है फिर अगर अपन class 12 की बात करें कि 12th class के अंदर जो है उसका content क्या है और कौन-कौन से chapter से कितने question frame के जा रहे है और आप अगर average देखेंगे कि 11th class में total chapter कितने 19 और 12 के अंदर कितने 13 तो आप फ्रेशो निकालेंगे तो आपको पता चलेगा कि 12th का portion आजकल ज्यादा heavy है ज्यादा heavy इसलिए है क्योंकि इससे ज्यादा question पुछे जा रहे है और बच्चा freshly पढ़कर आता है तो with 12th वाले बच्चे के selection होने के ज्यादा हो जाते हैं ज्यादा इसलिए हो जाते हैं क्यों क्योंकि वह अभी पढ़ गया है उसको उतनी ही चीजे पता है जितनी एक्जाम में नीड़ेड है उसमें कुछ भी फालतु नहीं पढ़ रखा है तो चैप्टर पाई चैप्टर अकर अपन देखें इसके इंदर तो सबसे पहले देखिए sexual reproduction in flowering plant तो flowering plant के अंदर ये तीन question लेकर जा रहे है लग human reproduction जो है वो चार से पांच question यानि तीन से पांच ले ले लीजिए बले reproductive health जो है वो भी around तीन question लेकर जाती है तो ये unit maximum 10 question carry करती है 8 से 10 question आपना लीजिए ये unit carry करती है फिर सबसे important unit जो आती है वो genetics and evolution आती है भर भर के question आ रहे हैं इससे कैसे देखिए genetics से जो question आ रहे है principle of inheritance and variation 23 में 7 question 24 में 6 question है ठीक है तो around आप देखिए ओसत जो है वो इसकी 6 question की है फिर molecular basis of inheritance यानि MBI 5 से 6 question ये carry कर रहा है evolution में इस बार 24 में 4 question आई वेटेज बढ़ गया जो कि चेप्टर कम होगे तो आप फिर भी मान लीजिए कि 2 से 3 question evolution carry करेगा तो करीब 15 question की ये unit है यानि कि 1 तो 11th की cell unit और 12th की genetics and evolution ये दोनों unit मिलकर paper में करीब 30 question दे रही है 30 question ये दोनों unit मिलकर दे रही है फिर human welfare तो unit number जो 8th है क्योंकि continue है 11th के अंदर first है और 12th के अंदर start होती है 6 से तो 8th unit के अंदर biology human welfare में human health and disease 3 to 5 question यहां से आते हैं ये chapter already बहुत बढ़ा है और 3 disease बहुत detail की अंदर दे रखी है यहां पर जैसे कि ads को पूरा detail में दिया हुआ है cancer को दिया हुआ है malaria को दिया हुआ है फिर drug abusing भी इसमें दे रखी है immunity भी इसमें दे रखी है और general disorder भी दे रखे तो जिस तरह से chapter की length है उतने question ये carry नहीं कर रहा है बट ठीक है चार question average ये निकाल रहा है और microbes in human welfare एक से दो question ये आ रहे तो करीब करीब जो है आप माल लीजिए चार से च्वेस्टन जोंगे वो इस unit से आते हैं तो यहां पर जो important unit है वो है genetics and evolution और फिर next के इंदर देखिए एक unit important और है ट्वेल्ट की वो है seven question आये प्रिंसिपल से अगर दोनों चैप्टर को बायोटेक फर्स्ट और बायोटेक सेकंड को ले अपन दोनों चैप्टर को ले तो अराउंड ये जो है वो आपके आठ से दस question लेकर जा रही है दो चैप्टर सिर्फ दो चैप्टर 11 के अंदर कुछ unit है जिनमें चार-चार है चार-चार चैप्टर है वो आठ से दस question दे रही है यहां सिर्फ दो चैप्टर आठ से दस question दे रहे हैं यानि 12 की एक तो MBI वाली unit हो गई यह genetics and evolution जिसमें genetics and evolution है 15 question यह हो गए और एक यह वाली unit हो गई दस question ही हो इन दोनों unit को मिला है तो 25 question यहां से जा रहे है फिर ecology में पहले चार चैप्टर हुआ गरते थे ठीक है जो last unit है तो अब तीन हो गए और इंवायरमेंटल फेक्टर के साथ में इंट्रक्शन था वह अटा दिया गया है तो चार question जो थे 23 में आए और दो question 24 में आए ecosystem से 24 में एक ही आए लेकिन biodiversity से सारे question 24 के इंदर 5 question जो है वह by diversity and its conservation से आए तो ecology जो है वो भी around around अगर आप देखें तो तीन question यहां से माल लीजिए दो यहां से माल लीजिए इस बार इससे ज़्यादा आए बट दो से तीन question यहां से भी आते हैं तो करीब 8 question जो होंगे वो ecology की unit भी carry करती है अब अगर इसको अपन summarize करें कि कौन सी तीन unit सबसे of life, biomolecule, cell cycle and cell division, फिर 12th के इंदर genetics and evolution में से, genetics हो गई, MBI हो गई, revolution हो गया और फिर biotechnology के दो चेप्टर हो गई, यह तीन unit most important unit है जो करीब करीब आपके 40 plus question लेकर जा रही है, क्योंकि 15 question क्या सपास cell से कर लीजिए, 15 question ही आप कहां से कर लीजिए, genetics and evolution से और करीब 10 question biotechnology से ले तो 40 के around question जो है, 35 to 40 plus भी चला जाता है कई बार, 35 to 40 plus question यानि paper का half जो है, वो यह सिर्फ 8 chapter कवर कर रहे हैं, 3 chapter cell वाले में, 3 chapter ही किसके इंदर है, genetics and evolution के इंदर है, और 2 chapter biotech के हैं, यानि total 32 chapter में से, जो 8 chapter हैं, यह आपके paper का nearly half portion कवर कर रहे हैं, यानि 40 around question लेकर जा रहे हैं तो हमारा focus खास तोर से unit पर जादा होना चाहिए, बात समझ में आ रही हैं, तो यह जो reduced syllabus है, और उसमें average जो question पूछे जा रहे हैं, उसके बारे, तो अपन सबसे पहले जो हैं, वो biomolecule से start करें, आपके joology और botany के lecture parallel रहा करेंगे, एक lecture आपका दोपैर में रहेगा, noon में लायू रहेगा और एक evening time में लायू रहेगा, जिनका channel पर आपको update दे दिया जाएगा, ठीक है, इन chapter से related pdf, इन chapter से related question जितने भी practice के लिए निडिड होंगे, वो सारे telegram channel पर available रहा करेंगे, और आपको daily regular जो है वो update मिलता रहेगा, ठीक है, इसके इलावा, आपको किसी और रहने किसी चीज की जरूरत हो, या कुछ extra material चाहिए हो, तो आप directly channel के about में whatsapp number दिये वे हैं, वहाँ आप call ना करें, क्योंकि call पिक करना हर बार possible नहीं हो पाता है, आप message drop करके छोड़ दे, message drop कर दें, तो जैसे ही check करूँगा मैं, तो मैं आपको reply कर दूँगा, और जो भी किसी भी तरह की आपको information चाहिए, सुबचो अगर आपको अच्छा लगे, तो आप support करिएगा, मिलते हैं अपन live lectures में, thank you so much